नमस्कार आप देखे रहें स्टड़ी 24 ओफीसियल मैं हर्बिर सिंग आप सभी का स्वागत करता हूं साथियों आज की वीडियो काफी इंपोटेंट रहने वाली है तो वीडियो के साथ बने रहें चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि टाम टू टाम आपको हमारी इंपोटेंट अपडेट सबसे पहले मिल सके तो जैसा अपनी टाइटल और थमनेल में देखा है उसी के बारे में हम बात करने वाले तो वीडियो काफी इंपोटेंट रहने वाली है एक बहुत बड़ी भरती है रीट परिक्षा जिसका बहुत सारे केंडिडेट काफी टाइम से वेट कर रहे थे लेकिन अभी इसी वीच एक बड़ी खबर रीट से निकल के आई है जो हम आप लोगों को बताना चाहते है जो रीट की परिक्षा 25 अप्रेल को होने वाली थी वो परिक्षा अभी स्थगित कर दी गई है मतलब पोस्पोन कर दी गई वो परिक्षा उसका फैसला लिया गया है उसका रीजन भी मैं आपको बता देता हूँ महवीर जैनती के दिन नहीं होगी रीट परिक्षा तो अर्प संक्यक आयोक के निर्देशों के बाद सरकार का 25 अप्रेल को रीट परिक्षा स्थगित करने का फैसला अब जून जुलाई में होने की संभाव नाम हलाकि यहां पर यह टेंटेटिव डेट है हो सकता है कि में में हो जाए तो यह तो नहीं है आपर की जून जुलाई में पका है लेकिन आगे अगर कोई डेट आएगी तो आपको बता दी जाएगी तो यहां पर CM ने अर्प संक्यक आयोक के निर्देशों के बाद कमेटी बनाई थी कमेटी ने रिपोर्ट दी है कमेटी ने कि महावीर जैनती के दिन रीट स्थागित करने की सिफारिश तो यहां पर मतलब आप धियान रखें जो 25 अप्रेल को क्या है महावीर जैनती है और इस दिन क्या है कि जो अर्प संक्यक आयोग है उन्होंने मांग करी कि इस दिन परिक्सा नहीं कराई जाए क्योंकि यह हमारा एक पवित्र दिन है इस दिन आप यह परिक्सा ना कराएं तो अभी 25 अप्रैल को यह परिक्सा नहीं होगी और यह बहुत बड़ा एक फैसला लिया गया है और काफी candidates ऐसे भी हैं जिनको थोड़ा निरासा भी हो जोगी और काफी ऐसे होंगे जिनको लग रहा होगा कि हाँ थोड़ा time और मिल गया लेकिन कोई नहीं इसमें जो मेनत कर रहे हैं उनको तो और एक दो मेनी का time extra मिल गया है तो आप preparation करते रहे हैं और preparation के लिए जुड़न बहुत बहुत दिन्यवाद जैहिंद